Hello students, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे और आज के इस बेहतरीन सी सेशन में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करते हैं। मैं हूं पीयूष भारती और आप लोग देख रहे हैं Villo Education. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करते हैं इस बेहतरीन सी अमेजिंग सी क्लास में। सर आज आप सभी लोग का एम ई क्यू बैच का क्लास है, एम ई क्यू बैच का क्लास है सर ना। इसमें हम लोग क्या क्या करने वाले हैं, nationalism in europe के कुछ कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। Nationalism in europe जो है सर वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और इसमें सर अधिकतर क्वेश्चंस आते हैं, मतलब मोस्ट क्वेश्चन जो होते हैं सर इसी से आते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होते हैं इसी से आते हैं, ठीक है। तो ये अ, जो है क्वेश्चंस एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगा। और सर हाँ एक मिनट ज़रा सा इसको इरेज कर देते हैं। हाँ, ये क्वेश्चन जो है वो एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। और बात करें सर हमारी उसकी आ, है ना, किसकी सर, कि क्या ये सर चैप्टर हम लोग को पढ़ने की ज़रूरत है? जी हाँ, जिन्होंने थ्योरी नहीं किया है वो थ्योरी पहले जाके कर ले, ठीक है, और वही फिर एम ई क्यू बैच का क्लासेस करें या है ना, या फिर मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को लगाएं, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं आगे जी, है ना। और हम लोग आज क्लास करने वाले हैं, तो सबसे पहले आ, हम बात करेंगे कि नोट्स कैसे लेना है आप लोग को, ठीक है। नोट्स कैसे लेना है उसकी बात करेंगे, ठीक है। हाँ सर ठीक है, आइए बात कर लेते हैं नोट्स कैसे लें, ठीक है। एक मिनट वेट करना जरा सा। हम्म, तो नोट्स कैसे लेंगे, सबसे पहले यहाँ पर यही बात होती है कि आप लोग को कुछ कुछ स्टूडेंट्स कह रहे थे कि सर जो नोट्स है वो लेने में दिक्कत हो रही है, यानी कि सर जो नोट्स है वो क्या हो रही है, ऐप पर अवेलेबल है ना, ऐप पर अवेलेबल है, ठीक है, ये सभी बच्चे को क्लियर है। लेकिन कुछ कुछ स्टूडेंट्स ये कह रहे थे कि सर ये थर्ड पार्टी ऐप है, जो मैं फिर से बता दूं ये थर्ड पार्टी ऐप नहीं है, आप इसको बिल्कुल सेफली डाउनलोड कर सकते हैं। अब आप लोग सोच रहे हो कि क्या ये सर डाटा चोरी वोरी नहीं ना करेगी मेरे मोबाइल से, तो जी बिल्कुल नहीं, ये एकदम आ, सेफ आ, सेफ है ना, सेफ ऐप है, तो आप इसको कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, कोई टेंशन लेने की कोई ज़रूरत होगी नहीं, ठीक है। आइए सर, अच्छा उसके बाद बात कर ले कि जो हमारी नोट्स है सर, है ना, जो हमारी क्या है नोट्स है ना, वो कौन सा बैच में मिलेगा, तो ये जैसे कि मैं आप सभी को पहले ही बोल दिया हूँ कि ये एम ई क्यू बैच है, तो एम ई क्यू बैच में ही मिलने वाला है, ठीक है। ठीक है सर, एम ई क्यू बैच में मिलेगा और आप, आप लोग उसी को ले सकते हैं। एम ई क्यू बैच में सर स्टडी बाई सब्जेक्ट्स एक टैग होगी, उसमें आप लोग को चले जाना है स्टडी बाई सब्जेक्ट वाली टैग में, ठीक है, इसमें चले जाना। और उसमें जो होगा सर एस एस टी सब्जेक्ट होगा, उसमें भी चले जाना, तो उसमें हो जाएगा, ठीक है। स्टडी बाई सब्जेक्ट में चले जाना, उसके बाद आपका जो एस एस टी वाला जो सेक्शन होगा उसमें चले जाना। वहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से बताया गया है कि नोट्स जो है सर वो आपको हर चैप्टर वाइज मिल जाएंगे, चैप्टर वाइज, ठीक है।
कैसे चैप्टर वाइज मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए जी, आप अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना कोई समय जाया किए हुए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा है OBJECTIVE QUESTION, तो हम लोग OBJECTIVE QUESTIONS को करेंगे, ठीक है। OBJECTIVE QUESTIONS को करने वाले हैं। तो बिना कोई देरी के आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग सहमति दिखा रहे हैं nationalism in europe को क्लास करने में, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई देरी के। तो सबसे पहला जो है आपका sir, Italy and Germany currently fall under which continent. देखो यार, इटली और जर्मनी जो है सर एक कॉन्टिनेंट में आती है और आपको बताना है कि कौन सा कॉन्टिनेंट में इटली और जर्मनी प्रेजेंट है। इटली और जर्मनी जो है सर वो, अ, हमारा जो है वो कहाँ प्रेजेंट है, यूरोप में प्रेजेंट है। अ, चैप्टर का नाम से ही पता लग रहा है कि nationalism in europe, यानी कि यूरोप के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका सर, सी, ठीक है। और इसका नोट्स आप लोग को मिल जाएगा, चिंता करने की कोई जरूरत है नहीं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। Which ruling dynasty in France was re established by the Vienna Congress. Vienna Congress जो है सर, है ना, वियना कांग्रेस उसके, आ, वियना कांग्रेस जो है वहां पर जो बात थी, है ना, वियना कांग्रेस के, आ, जो कौन सा डायनेस्टी जो है था सर, है ना, which ruling dynasty in France was re establish the Vienna Congress, है ना। तो वियना कांग्रेस को कौन, आ, री एस्टैब्लिश किया था, तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो बर्बो डायनेस्टी जो है, बर-, बर्बो डायनेस्टी है ना, कौन सा डायनेस्टी, बर्बो का राजशाही था, तो वो ही क्या किया था सर, अ, फ्रांस में रिस्टैब्लिश करवाया था, ठीक है। कलर को एक बार चेंज कर देते हैं ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। रेड रेड मिक्सिंग हो जा रहा है, ठीक है सर। कलर एक न्यू कलर ले लेते हैं, एक मिनट, हम्म, ठीक है सर, आइए। तो बर्बो डायनेस्टी में सर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। हाँ एक मिनट वेट करना जरा, ने-, नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है सर, मज्जिनी जो है वो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड था, तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन हमेशा पूछा ही जाता है, ठीक है, आ ही जाता है ये क्वेश्चन सर। तो ये क्वेश्चन को भी देख लेना कि मज्जिनी जो है सर कौन से ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से एक बार कमेंट कर देंगे अगर आता है तो, और नहीं आता है तो ध्यान से सुनेंगे। कार्बनी ग्रुप से रिलेटेड है, कार्बनरी, कार्बनरी ग्रुप से रिलेटेड, इस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सर, इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर बी, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। चलो सर आगे चले, यस।
तो आगे चलते हैं। हाँ, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि who among the following was against the unification of Italy. Italy और जर्मनी के जो है वो कौन सा राज्य है, मतलब सॉरी कौन सा देश है वो किसके अगेंस्ट था, इटली और जर्मनी के कौन सा राज्य। तो जल्दी से इसका आंसर एक बार कमेंट कर देंगे फटाफट, ये जल्दी से करेंगे, ठीक है। आंसर नंबर सी हो जाएगा ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया जो था सर, ऑस्ट्रिया हसबर्ग जो था वो बहुत ही बड़ा क्या था सर, है ना, आ, ये था उसका दुश्मन था इटली और जर्मनी का, ठीक है। चलो सर कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक, I hope कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है सर। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका अच्छा तरीके से तरीके से आ रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आ रहा है सर, एक मिनट वेट करना। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है सर आपका, to which the post did Victor Emmanuel appoint count count Cavour. Count Cavour जो था सर वो भी एक, काउंट केवर का स्पेलिंग यहाँ पर गलत है, इसको सही कर लेना, काउंट केवर होता है, ठीक है। और कौन सा पोस्ट के लिए वो अपॉइंट हुआ था, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा प्राइम मिनिस्टर। जैसे कि पता है कि प्राइम मिनिस्टर था वो सर, इसका sir Victor Emmanuel sorry appoint Count Cavour as a prime minister in the nationalism in Europe में। कौन सा चैप्टर में सर, nationalism in europe में। और कौन सा सर, तो वो जर्मनी का क्या करवा रहा था, यूनिफिकेशन करवा रहा था, तो उस टाइम को उसको लाया गया था, ठीक है। What was Garibaldi's profession, तो गरीबल्दी क्या था सर, एक नाविक था, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से आ रहा है। Who created German Reich, German Reich कौन क्रिएट किया था, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, नेपोलियन बोनापार्टे। नो नेपोलियन जो बोनापार्टे होता है सर, ये क्या करता है, जर्मन राइन स्टेट को बनाता है, जर्मन राइन स्टेट, ठीक है। देखो बोनापार्टे जो है वो आप लोग का सिलेबस में है सर, है ना। और बोनापार्टे से आ, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, कि बोनापार्टे ने, नेपोलियन बोनापार्टे ने क्या क्या किया, काम किया था, ठीक है। चलिए सर आगे चलते हैं। What kind of organisation was Zollverein, है ना। जलवरीन जो है सर वो कैसा ऑर्गेनाइजेशन था, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन सर हमेशा पूछा जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रेडर्स का। किसका था सर आंसर, ट्रेडर्स का, ठीक है। बात समझ में आ गई, हाँ नोट्स मिल जाएंगे, कोई दिक्कत है नहीं। Who supported the policy of blood and iron, तो ब्लड और आयरन का जो कौन सपोर्ट किया था पॉलिसी सर, तो इसका आंसर क्या होगा, ध्यान से सुनना। ब्लड और आयरन जो है सर बिस्मार्क ने आ, बोला था कि आ, बिस्मार्क ने क्या किया था, ब्लड और आयरन का नीति अपनाया था आ, आ, किसको, जर्मनी को यूनिफाइड करने के लिए, ठीक है। आंसर नंबर सी हो जाएगा इसका, ठीक है। चलो सर नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन है sir, when did the treaty of Frankfurt take place. तो फ्रैंकफर्ट जो है सर वो कब हुआ था, ये ये भी क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन सर अधिकतर नहीं, हाँ बस दो तीन साल का गैप में गैप में आता रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर नंबर हो जाएगा 1871, हाँ वो हुआ, ठीक है। When did the revolution of Naples take place? Naples क्या होता है सर? नेपल्स जो था वो एक राज का नाम था, है ना, वो राज का नाम था, ठीक है सर। आंसर क्या हो जाएगा इसका, जल्दी से एक बार कमेंट कर देंगे। 1820, 1821, 1822 या फिर 1823। तो इसका आंसर आपके सामने है, आंसर है सर बी नंबर, ठीक है। हाँ, और आप लोग अगर मैच कर पा रहे हैं तो जल्दी से एक बार कमेंट कर देंगे, ठीक है। Where did the Chartist movement take place? Chartist movement क्या होता है sir? Chartist movement, Chartist movement कहाँ हुआ था सर? तो वो हुआ था इंग्लैंड में। आंसर क्या हो जाएगा इसका? इंग्लैंड, ठीक है। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं और अपने नेक्स्ट क्वेश्चन है Greece was declared an independent nation. किसको ग्रीस, ग्रीस जो था सर वो इंडिपेंडेंट नेशन कब डिक्लेयर कर दिया गया था यूरोप में? तो इसका आंसर क्या होगा जल्दी से एक बार कमेंट कर देंगे। इसका आंसर हो जाएगा 1832। 1832 जो है सर उसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। 1832 इसका आंसर हो जाने वाला है, ठीक है। 1832 क्या हो जाएगा? 1832, आंसर नंबर बी, ठीक है। I hope आपको बात क्लियर हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। In which year, in which year did Carbonari organisation take place? तो कौन सा ईयर में Carbonari sorry organisation take place हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा सर ऑप्शन नंबर सी, ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। चलिए next next question, when was the treaty of Adrianople? Adrianople जो एड्रियानोपल का जो ट्रीटी था, संधि था, वो कब हुआ था सर? तो 1829 में हुआ था। एक बार इसको ध्यान में रखेंगे और उसके बाद आगे चलेंगे, ठीक है। The treaty of Adrianople was signed between two countries. कौन सा कौन सा कंट्रीज से हुआ था? तो है ना, क्या हो जाएगा इसका आंसर? फटाफट एक बार देख लो। तो इसका आंसर सर थोड़ा कंफ्यूजन है, आपको अगर जो भी अच्छा लगता है वो आप समझ सकते हैं। देखो टर्की हंगरी मेरे हिसाब से होना चाहिए, आंसर क्या होना चाहिए? टर्की हंगरी। लेकिन बुक क्या बोल रहा है, है ना, बुक क्या बोल रहा है? अच्छा अच्छा हाँ, बुक क्या बोलता है सर? बुक बोलता है हंगरी और पोलैंड, ठीक है। तो ऐसा इसका आंसर वैसे टर्की हंगरी ही होगा, ऑप्शन नंबर सी। इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, या फिर इसको चेक भी कर लेंगे तो जो चेक गूगल पर एक बार सर्च कर लेना, ठीक है। Between whom did the battle of Sedan take place? अच्छा देखो पिछले वाले क्वेश्चन में कंफ्यूजन इसलिए है सर क्योंकि चेंज हुआ है ना क्वेश्चंस को मतलब आ, जब बुक को बदल रहा था तो मतलब टाइपिंग प्रिंटिंग मिस्टेक हुआ था, तो ऑप्शन को डी कर दिया गया था और मेरे हिसाब से ऑप्शन सी ही है लिखा हुआ है बिहार बोर्ड के बुक में, ठीक है। क्वेश्चन बैंक में बदल दिया गया था, ठीक है। चलें आगे, यस।
हाँ, between whom did the battle of Sedan take place? Sedan का जो बैटल हुआ था, सेडन का जो आ, लड़ाई लगी थी वो किसके बीच में लगी थी? प्रूसिया और ब्रिटेन में, ब्रिटेन और फ्रांस में। हाँ ठीक है, इसका आंसर जल्दी से एक बार कमेंट कर देना, ठीक है, किसके बीच में लड़ा गया था, ठीक है। तो फ्रांस और किसके बीच में लड़ा गया था? ब्रिटेन या फिर प्रूसिया, इसमें आप लोग को ध्यान में रखना, फ्रांस और प्रूसिया के बीच में लड़ा गया, ठीक है। देखो सेडॉन का जो बैटल था वो कैसे टेक प्लेस हुआ? फ्रांस और प्रूसिया के बीच में। इसको याद कैसे रखेंगे सर? सेडॉन का मतलब क्या होता है? सेडॉन, है ना, सेडॉन, है ना, इसका क्या रखेंगे याद? सड़ा, है ना, इसका क्या याद रखेंगे? सड़ा, क्योंकि ये बच्चे लोग भूल जाते हैं। देखो मैंने भी ऐसे ही याद किया था, तो सड़ा इसका आंसर याद रखेंगे, सड़ा, ठीक है। फ्रांस और प्रूसिया यानी कि सड़ा एफ पी, सॉरी एफ पी, यानी कि सर ये क्यों हो गया एफ पी, एक मिनट एक मिनट, हाँ, सड़ा हुआ एफ पी, एफ पी मतलब एफ पी का कैसे याद रखोगे? देखो एफ पी को कैसे याद रखोगे? देखो एफ से क्या होता है, फूल, आ, है ना, फूल, और पी से पका, ठीक है, याद रख लेना, इसको याद रख लेना, ठीक है। सड़ा फूल पका, ठीक है, सड़ा, सड़ा मतलब सड़ौन, फूल पका, यानी कि फ्रांस प्रूसिया, ठीक है। चलो, where was the war between France and Prussia in 1870? तो वेयर वाज द वार, कहाँ पर हुआ था वार? तो फ्रांस और प्रूसिया के बीच में 1870 में, सेडॉन, सेडेवा, सेडान और फिर फ्रैंकफर्ट। जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर देंगे, है ना, जल्दी से एक बार कमेंट कर देंगे, ठीक है। आई होप आपको बात क्लियर होगी। अच्छा, यहाँ पर एक क्वेश्चन लगता है छूटा हुआ है, ठीक है, 17 के बाद डायरेक्ट नाइनटी, ट्वेंटी आ गया है ना, कोई ना, 19 क्वेश्चन में सेवनटीन एटीन जो था सर वो क्वेश्चन था ही नहीं। अच्छा चलो कोई ना, क्या करूँ मैं, हाँ देख लेता हूँ, एक मिनट देख लेता हूँ। ये क्वेश्चन नंबर कितना, 17 था ना, और ये हो गया आपका 20। ओके चलो कोई ना, ठीक है, आगे चलते हैं। तो where was the war between, कहाँ पर फ्रांस और प्रूसिया का वार हुआ था? तो इसको अभी जैसे कि अ, याद दिलाए थे हमने सेडान का, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा इसका, सेडान, ठीक है, सड़ा फूल का, इसको याद रख लेना। इस बार और क्वेश्चन पूछा जाता है घुमा फिरा के, ठीक है। 21 number, which countries literature is Europeans and was knowledge and science moderate source of inspiration. तो कौन सा कंट्री जो था सर लिटरेचर का यूरोपियंस के लिए था, और ये जो था सर एक साइंस का इंस्पिरेशन था, है ना, साइंस का इंस्पिरेशन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है, आंसर बी हो जाएगा, यानी कि ग्रीस। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ग्रीस, ठीक है, ये सी है, ठीक है, ग्रीस हो जाएगा आंसर, ठीक है, बात क्लियर है, क्लियर ही होगी बात, है ना। चलो।
ग्रीस। तो who developed the Young Italy organisation? Young Italy organisation कौन डेवलप किया था? तो ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है और हमेशा आता है ना सर। ये जो है सर इसको आप लोग स्टार बना लो, मैं दिल बना देता हूँ, तुम स्टार बना लो, हम दिल बना देते हैं, ठीक है। अच्छा मेरे पास भी स्टार है तो इसको हम लोग स्टार दे देते हैं, ठीक है, याद रख लेना इसको, इस क्वेश्चन को याद रख लोगे, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा मज्जिनी, ठीक है। Which was the following, which of the following was Bismarck? Bismarck कौन था? म्यूजिशियन, प्लेराइट, डायप्लोमेट, पोएट। जल्दी से एक बार कमेंट कर देंगे फटाफट, है ना। बिस्मार्क था सर एक राजनीतिक शास्त्र, राजनीतिक का बहुत क्या था, अच्छा था, है ना। राजनीतिक का जो था वो बहुत ही अच्छा तरीके से जानता था राजनीतिक, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा डिप्लोमेट, है ना, ठीक है। आगे चलते हैं। Who was the ruler of Sardinia Piedmont? Sardinia Piedmont का रूलर कौन था सर? या इसका आंसर हो जाएगा सर विलियम, है ना, sorry, who was the ruler of Sardinia Piedmont? इसका आंसर हो जाएगा option number C, option C Victor Emmanuel, ठीक है, विक्टर इमैनुअल, ठीक है। हाँ, और एक अनाउंसमेंट है आपके लिए सर, है ना। क्या अनाउंसमेंट है सर? ठीक है, एक बार एक अनाउंसमेंट सुन लेंगे आप लोग। अनाउंसमेंट, हाँ, बीच में क्लास को थोड़ा सा अनाउंसमेंट दे रहे हैं, ठीक है, अनाउंसमेंट दे रहे हैं तो प्लीज यार ध्यान देना, ठीक है। तो ये जो है अनाउंसमेंट था, ये अनाउंसमेंट रहेगा, ध्यान से देखना और सुनना, ठीक है, क्या मैं बोल रहा हूँ। हम्म, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। ठीक है, अनाउंसमेंट, क्या अनाउंसमेंट एक बार ध्यान से सुनना। देखो यार, आ, इस लाइव हम आ रहे हैं संडे को, ठीक है। थोड़ा सा जो भी बच्चे रिकॉर्ड मतलब बाद में देख रहे हैं उसको संडे के बाद देख रहे हैं तो वो क्या करें, इसको स्किप कर दें, ठीक है। मैं पहले ही बोल देता हूँ, नहीं तो आपका टाइम वेस्ट होगा। ओके ओके सर, जो भी बच्चे अभी मेरे साथ हैं यानी कि अभी यही सप्ताह में देख रहे हैं तो प्लीज़ ये अनाउंसमेंट सुन लेना। लाइव आ रहे हैं संडे को सर फोर पी एम या फिर जो आप लोग कमेंट करना। वहाँ पर एक पोल भी आया था आप लोग के पास, है ना, एक पोल आया था आपके पास कि अ, कौन सा टाइम को रखना है, फोर पी एम या फिर सिक्स पी एम। तो आप लोग ने अधिकतर बच्चे ने फोर पी एम को ही अभी तक सेलेक्ट किया है, सिक्स पी एम में नहीं गया है। फोर पी एम में एटी परसेंट जा चुका है, तो मैं सोच रहा हूँ कि फोर पी एम को ही रखें, ठीक है। फोर पी एम को रखेंगे और वहाँ पर सर हम लोग क्या क्या डिस्कस करेंगे, आपके जो बोर्ड्स में आ, बोर्ड्स में जो है सर, है ना, बोर्ड से अगर किसी को कोई भी डाउट है रिलेटेड इंग्लिश मीडियम के तो वो प्लीज प्लीज़ पूछ लें, ठीक है। लाइव आ रहे लाइव आएंगे सर इस संडे शाम चार बजे, ठीक है। और टाइम बदल सकता है, पोल के माध्यम से बदल देंगे, ठीक है अपना, ठीक है सर। चलिए अब देखो, ये संडे को लाइव संडे में अधिकतर से बच्चा को जोड़ना है सर, है ना, वो जोड़ने का आपका काम रहेगा, ठीक है। और मैं भी अपने तरीके से कोशिश करूंगा, ठीक है। और ये सर मैं आपको लाइव का जो अनाउंसमेंट है वो मैं कर दूंगा कम्युनिटी टैब पर भी, ठीक है। चलो ठीक है, इतना बात याद रख लेना, संडे को आएंगे, सबके साथ बात करेंगे और कुछ कुछ चीज़ें समझेंगे कि बोर्ड्स में क्या क्या डाउट है आपके, और उसको डाउट को लेंगे। और एक डाउट फॉर्म आपको दिया जाएगा, एक डाउट फॉर्म दिया जाएगा हर मंथ। ये डाउट फॉर्म भरना है आप लोग को हर मंथ, मंथली जो डाउट फॉर्म आती है वो आप लोग को भरना है, ठीक है। और उससे हमको पता चलता है कि आप लोग को क्या क्या रिलेटेड डाउट है, तो वो मैं ले लूंगा, ठीक है। चलिए सर, कोई बात नहीं, कोई बात ही नहीं है, ठीक है, क्लियर बात, ठीक है सर। हम यहाँ पर जरा सा अपना स्लाइड ले लेते हैं। कहाँ गया मेरा स्लाइड? एक मिनट, ये नहीं चाहिए मुझे। हाँ एक मिनट जरा सा वेट करना। हाँ हम स्लाइड ले लेते हैं एक, देखो अपना स्लाइड कहाँ गया, ये रहा, कस्टमाइज दिस। देखो तो ये अनाउंसमेंट था, आप लोग को ध्यान में रख लेना है, ठीक है। मिलेंगे अब, फिर मतलब चलते हैं अब आगे और अपना क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो which British poet was martyred during the Greek independence movement? कौन सा जो ब्रिटिश पोएट था सर वो आ, मतलब मैट्रिड था। मैट्रिड का मतलब होता है सर शादीशुदा था ग्रीक इंडिपेंडेंस, सॉरी मैट्रिड का मतलब होता है कि आ, उसके भाव, उसके भावनाओं को व्यक्त करना, ठीक है सर। ग्रीक इंडिपेंडेंस मूवमेंट, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड बायरन। इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड बायरन, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं आगे। विच स्टेट एस्टैब्लिश जनवरी, तो बहुत है ना अभी, कितना कितना बचा है, वाह वाह, अस्सी पेज, बाप रे बाप। चलो कोई ना, है ना, अस्सी पेज है तो अभी थर्टी हुई है, थर्टी ही पेज हुए हैं तो और आधा घंटा हमको लगता है बीत चुका है ना, ठीक है सर। हाँ, विच स्टेट एस्टैब्लिश जनवरी, तो जल्दी जल्दी करेंगे कंप्लीट। तो जनवरी जो है सर वो इस्टेब्लिश कब हुआ था, सॉरी कौन सा इस्टेब्लिश्ड हुआ था, है ना, विच स्टेट, कौन सा स्टेट किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका प्रूशिया। आंसर क्या हो जाएगा? प्रूशिया, ठीक है। चलो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोग का, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what was the language of Hungary? Hungary का जो लैंग्वेज क्या था सर वो मग्यार था। आंसर क्या हो जाएगा? मग्यार, यानी कि बी, ठीक है। ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है जो आपको शॉर्ट नोट्स में मिल जाएंगे, है ना। और who was defeated in the Greek war, sorry who was defeated in the Greek war of independence, है ना। ग्रीक वार का जो इंडिपेंडेंस है वो कौन डिफीट करता है, जल्दी से एक बार कमेंट कर देंगे तो टर्की होगा, है ना।
और Marianne was the symbol of nationalism of which country? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि इसका आंसर हो जाता है फ्रांस। ठीक है, चलो। Which was called the cradle of European civilization? Cradle of European civilization किसको कहते हैं? ग्रीस को। याद रख लेना ये सब, ठीक है। In which year was the act of union passed? तो एक्ट ऑफ यूनियन कब पास्ड हुआ था सर, कौन सा ईयर में? तो 1688 में पास्ड हो गया था। इसका आंसर हो जाएगा 1688। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं अपना। Which dynasty ruled there at the some time of the French revolution of 1789? 1789 में फ्रेंच पर कौन डायनेस्टी रूल कर रहा था? तो ये आप सभी को पता है, बर्बर डायनेस्टी रूल कर रहा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं अपना। In which year Napoleon code implemented? तो इसका आंसर हो जाएगा 1804। इसका आंसर 1804। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपके सामने आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार से, how many wars did Bismarck fight for the unification of Germany? है ना, uh, कितने वार, how many wars did Bismarck fight for the unification of Germany? तो बिस्मार्क कितने साल लड़ा था यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी के लिए सर? थ्री इयर्स, है ना। तो इसका ऑप्शन नंबर सी, ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं आपके सामने स्क्रीन पर। Which nation was in not included in the Vienna Congress? Vienna Congress में कौन नेशन नहीं हुआ था सर? तो जर्मनी इसका आंसर हो जाएगा। जर्मनी जो है सर वियना कांग्रेस के अंदर नहीं आता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सर आपका, who was presented the plan of the Holy Union of Vienna Congress? तो जो होली यूनियन है सर वो किसके द्वारा बनाया गया था? तो वो रसिया के द्वारा बनाया गया था। ठीक है, ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? रसिया। इसको भी हम मार्क दे देते हैं सर, इसको हम मार्क दे देते हैं। बढ़िया बढ़िया, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, याद रखना। ठीक है सर, आगे चलते हैं। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who was the founder of Young Italy? Young Italy का फाउंडर कौन था? तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसका आंसर मज्जिनी हो जाएगा क्योंकि मज्जिनी जो था सर वो क्या था? यंग इटली का फाउंडर था। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, देखो इसमें समझाने वाली बात है नहीं तो समझा नहीं रहे हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन को पढ़ते चल जा रहे हैं और आंसर आपको बताते चल जा रहे हैं। अगर आपको आ रहा है तो प्लीज कमेंट कर देना, नहीं आ रहा है तो हम लोग आगे चलेंगे। Which king of France has said I would rather cut wood than rule like an English king, है ना। कौन सा किंग जो है सर फ्रांस में कहा था, फ्रांस का रा-, राजा था, वो कहा था कि है ना I would rather cut wood than rule like an English king, है ना। मैं है ना इसका मतलब, इसका समझ लो, इसका मतलब समझना है ताकि अग-, अगर आपको एग्जाम में आए ना तो वो आ, ना।
हाँ, इसका आंसर क्या मतलब आ, समझो जरा। बोलता है कि आ, अंग्रेजी राजा की भांति शासन करने की अपेक्षा, है ना, काटना अधिक पसंद करूँगा। इसका मतलब क्या होता है? I would rather cut wood than rule like an English king, है ना। मैं लकड़ी को काटना पसंद करूँगा एक राजा के भांति चलाना नहीं, मतलब ऐसे ही कुछ बोलता है वो, उसका सेंटेंस रहता है, ठीक है। ठीक है सर, आइए आगे चलते हैं और अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है सर, सॉरी इसका आंसर क्या हो जाएगा पहले मैं बता देता हूँ। इसका आंसर हो जाएगा चार्ल्स 10th। क्या हो जाएगा? चार्ल्स 10th, ठीक है। Who was the ruler of Prussia? Prussia का कौन रूलर था? तो विलियम वन, इसका आंसर डी नंबर। एक मिनट, चल क्यों नहीं रहा? ओहो, बोर्ड भी हैंग करने लगा, पता नहीं क्यों। एक मिनट एक मिनट, वेट करना वेट करना। नहीं, ये मत होना, ये नहीं होना, ये नहीं होना। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, मैं इसे डिलीट कर दूं, कैसे होता है डिलीट? अच्छा चलो कोई ना, मैं इसको इसी से इरेज कर देता हूँ। हम्म, हम्म, हम्म। ठीक है सर, देख लो। आ, इसका आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलो next question, what was the patient of Europe called? तो पेशेंट है यूरोप का, पेशेंट किसको कहते हैं, यूरोप का मरीज किसको कहते हैं? बेसिकली क्वेश्चन यही आता है आप लोग का, तो इसको टर्की कहते हैं। आंसर, आंसर टर्की। तो कोई ये सब जो क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ वो ये आपके क्वेश्चंस में दिख जाएँगे और ये सब आते रहता है, ठीक है। Which union did Napoleon establish in Germany? Germany में कौन सा यूनियन स्टैब्लिश हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा राइन यूनियन, जर्मन राइन को स्टैब्लिश किया गया था, ठीक। चलो नेक्स्ट क्या है, by which treaty was the independent nation of Greece established, है ना। कौन सा treaty of independent nation of Greece establish हुआ था? तो ये अच्छा क्वेश्चन है। ये क्या आ गया नीचे में, एक मिनट इसको इरेज कर देते हैं, हाँ ठीक है, हाँ इसका आंसर हो जाएगा sir by the treaty of Adrianople, by the treaty of Adrianople, इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। बोर्ड जरा हैंग कर है, पता नहीं क्यों, चलो ज्यादा पेज है ना इसीलिए, ठीक है। Who founded Young Europe? Young Europe को कौन फाउंड किया था? बहुत बार सवाल कर चुके हैं, तो इसको आंसर आप लोग कमेंट पर दे देना, मज्जी नहीं वैसे आंसर हो जाएगा, ठीक है। Where did the New Guelph movement take place? New Guelph movement take place कहाँ हुआ था? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसका आंसर ए होता है इटली।
ठीक है, इटली में sir new Guelph Guelph movement take place हुआ था। ठीक है, आगे चलें, आगे है sir who was Metternich. Metternich कौन था सर? तो मेटरनिक जो था वो चांसलर ऑफ ऑस्ट्रिया था, चांसलर ऑफ ऑस्ट्रिया याद रखेंगे। मेटरनिक जो था सर वो चांसलर ऑफ ऑस्ट्रिया था। ठीक है, अब आते हैं next question, in which year Carboni established. Carboni कब स्टैब्लिश हुआ था? तो 1810 में, 1810 में। ये पिछले भी क्वेश्चंस कर चुके थे। ठीक है सर, आते हैं आगे। और what type of governments was establish in France after the revolution of 1830। तो कौन सा गवर्नमेंट स्टैब्लिश हुआ था फ्रांस के बाद 1830 के बाद सर? तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और ये, ये था अब्सोल्यूट मोनार्की। अब्सोल्यूट मतलब सर, अब्सोल्यूट मतलब होता है सर आ, कि आ, वैसा मोनार्की सिस्टम जहाँ पर हल्का आ, मतलब पूरा मोनार्की सिस्टम इस्टेब्लिश हो गया था, राजा ही राजा महाराजा ही रहने लगे थे। Who formed the organisation called Lal Kurti. Lal Kurti जो ऑर्गेनाइजेशन था वो कौन बनाया था? तो इसका आंसर क्या होगा, ध्यान से सुनना, इसका आंसर होगा सर गैरीबेल्डी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? गैरीबेल्डी। ठीक है बच्चा, ठीक है सर, आइए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सर, फ्रॉम विच इवेंट, है ना, from which event, from which event, जल थोड़ा जल्दी करेंगे, साढ़े मतलब आधा घंटा हो चुका है, है ना। From which event is concept of nationalism was considered to be born. तो कौन सा इवेंट था? तो इसका आंसर हो जाएगा रेनेसेंस, रेनेसेंस। ठीक है, इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। ठीक है, मैं लिख देता हूँ, नोट्स ले लेना आप लोग। Who adopted the policy of blood and iron, फिर से वही क्वेश्चन, ये आप लोग खुद से करेंगे। अ, अब आते हैं SUBJECTIVE QUESTION की तरफ। खास ऑब्जेक्टिव पूरी 50 हो चुकी है, देखो पूरा 50 हमने ऑब्जेक्टिव किया और कुछ कुछ जो थे सर वो सिमिलर क्वेश्चंस थे तो वो मैंने छोड़ दिया अपने मन से। ठीक है, चलो सर SUBJECTIVE QUESTIONS पूरे हुए सर, अब सॉरी OBJECTIVE QUESTIONS पूरे हुए। अब करेंगे सब्जेक्टिव। 50 क्वेश्चंस कर लिए, मिनिमम 50 कर लिए और मैक्सिमम कब करेंगे सर। और कुछ स्टूडेंट्स ये कह रहे थे कि सर पूरा ऑल ज्योग्राफी पर लेके आओ क्लास, तो ऑल ज्योग्राफी पर लाना सर रिकॉर्डेड में मजा नहीं आएगा, है ना। तो मैं सोच रहा हूँ उसको लाइव में कभी लाएँगे जब आपका बोर्ड होगा, मतलब उसके आसपास में हम ले आ पाएँगे। ठीक है, जनवरी फरवरी में तब देखा जाएगा। और SUBJECTIVE QUESTIONS को चलिए कर लेते हैं फटाफट से स्टार्ट। ठीक है, SUBJECTIVE QUESTION से स्टार्ट कर लेते हैं, एक मिनट। हाँ अच्छा, तो nationalism in europe में एमईक्यू में आ, इसमें क्वेश्चन है sir nationalism, what is nationalism. तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है nationalism आखिर होता क्या है। देखो यार nationalism जो है सर वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बन चुका है आखिर, है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बन चुका है। कैसे सर? हाँ, ये भी बहुत बच्चे का मन में आता है कि कैसे, है ना।
तो ये जो nationalism है सर वो एक आ, क्या है, ये एक जनरल सेंस है और ये एक डेवलपिंग है feeling, feeling of developing and thinking, है ना sir, feeling of developing and thinking, या है ना, आप लोग अगर कह सकते हैं कि nationalism क्या होता है। देखो हमारा जो वीडियो था ना वो रुक गया था, तो मैं वो उसके बाद चेक किया तो मैं शौक रह गया कि वीडियो रुक गया यार, है ना। तो फिर थोड़ा सा दिक्कत आया, आ, थोड़ा लिंक कनेक्ट टूट गया, कोई बात नहीं। हाँ चलो स्टार्ट कर लेते हैं क्लास को, nationalism को यही पढ़ रहे थे हम लोग, ठीक है। हाँ एक मिनट, ठीक है, हम क्लास को स्टार्ट कर रहे हैं, ओके सर, ठीक है। तो देखो nationalism क्या होता है, देखो आ, जो अभी था रिकॉर्डिंग वो थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, पता नहीं क्यों, सॉफ्टवेयर पता नहीं अपडेट हो रहा है क्या, पता नहीं क्यों ऐसा। इन जनरल सेंस nationalism क्या होता है आखिर, तो जनरल सेंस में अगर बात करें तो nationalism एक मीन्स है developing of a feeling of thinking and attachment towards one's nation. अगर नेशन से आप प्यार कर रहे हैं, अगर आप अपने नेशन से बहुत ज़्यादा कल्चरल में, सोशल इन्वायरमेंट में बहुत ज़्यादा सेंस में फीलिंग रख रहे हैं nationalism, अगर वो अपने नेशन की तरफ से, तो वो आपका nationalism है, वो आपका nationalism है, आप उसके प्रति प्यार रख रहे हैं, ठीक है, बात है, कलर सब समझ में आ गया होगा, ठीक है। How did Napoleon Bonaparte help in spreading nationalism in Europe? देखो यही मैं बोल रहा था कि यही इंपॉर्टेंट है, है ना, यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मैं स्टार मार्क दे देता हूँ, ठीक है, स्टार मार्क दे देता हूँ, ठीक है। चलो सर हाँ स्टार्ट करते हैं। Napoleon's inventions after the French Revolution contributed significantly to the development of the feeling of nationalism in Europe. देखो नेपोलियंस का जो इन्वेंशन है फ्रेंच रिवॉल्यूशन की तरफ, वो बहुत ही बड़ा डेवलपमेंट है sir feeling of nationalism in Europe में। देखो यहाँ पर उन्होंने क्या किया, एक बहुत सारा अलग अलग तरीके से किया है ना। From the scope of geographical names, geographical names को भी चेंज किया, पॉलिटिकल आउटलाइन को भी बदला, और क्या sir, which paved the way for the unification of Italy और जर्मनी। और वही जो थिंकिंग था सर वही इटली और जर्मनी में लाया गया, और वहां पर सर एक रास्ता बनाया गया इटली और जर्मनी को एकत्रित करने का, ठीक है। और यही रंग इसी तरह से सर वो जो है स्प्रेडिंग हो, होने लगा nationalism in europe में, ठीक है। चलो sir, what impact did the July revolution of 1830 have on France? July revolution का 1830 में फ्रांस पर क्या इंपैक्ट पड़ा उसको भी पढ़ते हैं फटाफट। आ, जो रिजल्ट था सर जुलाई रिवॉल्यूशन और 1813 का, वो अब्सोल्यूट मोनार्की पर था, है ना, अब्सोल्यूट मोनार्की पर था। फ्रांस जो है सर वो कॉन्स्टिट्यूशनल रिपब्लिक होते जा रहा था, ठीक है बात है। और यही रिवॉल्यूशन सर फ्रांस रिवॉल्यूशन को फ्रांस रिवॉल्यूशन लाया and political importance of liberal middle class increase in France. उसके बाद सर पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस ज्यादा बढ़ने लगा लिबरल मिडिल क्लास में। उसके बाद फ्रांस में सर आ, बहुत सारा रिवॉल्यूशन एकत्रित होने लगा था, ठीक है। अब्सोल्यूट मोनार्की भी आ गया था, यहाँ पर बात क्लियर होगी, ठीक है।
अब रीजंस क्या थे sir French revolution of 1848 में रीजंस क्या थे? तो रीजंस यही था कि लुइस लुइस फिलिप जो था सर वो बिकम बन चुका था फ्रांस का किंग, है ना। He adopted the golden middle class policy. Golden middle class policy यही होता है सर कि मिडिल क्लास में अच्छे अच्छे लोगों को अच्छा चीज दिया जाएगा। एंड अपॉइंटेड गीजो, गीजो एक सर स्टॉन्च रिएक्शनरी था प्राइम मिनिस्टर के तौर पर, 1840 में उसको लाया गया था, ठीक है। He was against any kind of legal, legal के वो अगेंस्ट था, है ना। सोशल और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के भी अ, अ, है ना अगेंस्ट था, ठीक है। और उसके अ, सत्ता में सर अनएम्प्लॉयमेंट जो था सर बहुत बढ़ गया था, बहुत बढ़ गया था। देखो लुइस फिलिप जो थे वो ठीक ठाक थे, और उसके बाद जब वो प्राइम मिनिस्टर बनाया दिया गया गीजो को, तो फिर दिक्कत आना शुरू हो गई थी, ठीक है। और यही कारण था कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन वहां पर होना शुरू हो गया था। और उसके बाद सर अ, क्या हुआ था, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, the reformist organised a huge banquet under the leadership of theirs in Paris on 22 February 1848। Organise the huge banquet, banquet का मतलब क्या हो गया सर, एक बड़ा रिवॉल्यूशन का अ, संगठन बनाया गया था अ, पेरिस में, और वहां पर अ, चर्चा हो रही थी, ठीक है, किंग अ, मतलब किंग के बारे में, है ना। तो वो क्या करता है, किंग उसको बंद करवा देता है, ठीक है। और जो उनका प्रोसेस्ट था, प्रोटेस्ट था और प्रोसेसन था वो पेरिस में रुक जाता है, और पुलिस वहां पर ओपन फायर कर देती है, जिसके कारण से अनआर्म्ड पीपल लोग हार हो जाते हैं, यानी कि बे अम, बेमतलब के पीपल लोग भी हार हो जाते हैं, हार्म्ड हो जाते हैं। और जिसके कारण से सर एक रिप्रेसिव पॉलिसी को अपनाया गया, और जो वहां से शुरू, शुरू होती है रिवॉल्यूशन वो हमारी 1848 में शुरू हो जाती है। ठीक बात है, क्लियर बात होगी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। What were the common characteristic in the revolution of 1830 and 1848? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको आप लोग देख लेंगे। ये मैं छोड़ के जा रहा हूँ क्योंकि जो मैं बताया अभी वही था, ठीक है। Discuss the works of Bismarck. Bismarck का वर्क को जो को डिस्कस करना है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और हर बार पूछा जाता है, ठीक है। चलो सर, बिस्मार्क जो है sir played an important role in the unification of Germany. और वो जो था सर वो एक नेशनलिस्ट था, डिप्लोमेट था, मैंने पहले भी बता चुका हूँ। और सर वो है ना पार्टिसिपेटेड इन द फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट, जो थे वो, वो पार्टिसिपेट किए थे फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट में, ठीक है। और वो एम्बेसडर थे रसिया और फ्रांस के, यानी कि रसिया और फ्रांस में सहायक थे, ठीक है। और उसके बाद में चांसलर बन गया रूसिया का, और यही हुआ था। बिस्मार्क क्या हो गया, इकोनॉमिक और मिलिट्री पावर ऑफ प्रूसिया लेके आ, वो जर्मनी को यूनिफाई किया था, ठीक है, by defeating Denmark, Austria and France, ये सबको, ठीक है। आगे चले, ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बदलो यार, नेक्स्ट क्वेश्चन कहाँ पर है हम, इसी पर थे क्या? नहीं ये तो हो गया, हाँ ये भी हो गया ना, हाँ सर ये अब आ जाता है यहाँ पर।
What was the policy of iron and blood? तो पॉलिसी क्या है सर आयरन एंड ब्लड का? जो ये पॉलिसी है सर बिस्मार्क ने लाया था और इसमें सर जर्मनी टेरिटरी को यूनिफाई करने के लिए मदद किया था मिलिट्री पावर को यूज करके, ठीक है। ठीक है सर, क्लियर बात होगी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। वाज मेटरनिक, मेटरनिक कौन था और ये यूरोपियन हिस्ट्री में कैसे फेमस हुआ? सर मेटरनिक जो था वो एक चांसलर था ऑस्ट्रिया का और वो एक स्ट्रॉन्ग रिएक्शनरी अपॉइंटमेंट था sir, staunch opponent of revolutionary messages and supported of maintaining the system, और वो पुराने सिस्टम पर ज़्यादा विश्वास रखता था, ठीक है। और ये इस सिस्टम को ऐसा स्टैब्लिश करने जा रहा था जहाँ पर मेटरनिक सिस्टम हो, है ना, because of his system he is a famous in Europe history, और वो मेटरनिक सिस्टम के कारण ही ये फेमस है, ठीक है। ठीक बात, क्लियर बात। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। What is the Metternich era? Metternich era का था जब हमारा आ, है ना नेपोलियन का एरा खत्म होता है तब मेटरनिक का एरा चालू होता है, बस वही बात है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। चलो सर, चलो चलो आगे चलो। हाँ, who establish the German Rhine Confederation? German Rhine Confederation कौन एस्टैब्लिश करता है? तो नेपोलियन। ये बहुत आसान क्वेश्चन है। How did economic integration of Germany happen before political integration? तो यहाँ पर इंटीग्रेशन समझ लेना। हाँ, how did economic integration of Germany, Germany का जो इकोनॉमिक इंटीग्रेशन था वो हैपन था बिफोर पॉलिटिकल इंटीग्रेशन, कैसे? तो ये क्वेश्चन आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बेसिकली ये क्वेश्चन कभी नहीं पूछा गया, तो इसको आप लोग, मैं छोड़ कहता हूँ कि इसको बस पढ़ लेना, याद नहीं करना, ठीक है, दिमाग में रख लेना कि क्या इसका आइडिया था, ठीक है। हाँ, what were the obstacles of the unification of Germany? Obstacles क्या थे यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी का सर? तो 300 जो छोटे छोटे घर थे, है ना, पॉलिटिकल और सोशल रीजंस थे sir, lack of feeling of nationalism and Austria's intervention and Metternich's reactionary policy, ठीक है। ये सारी जो थे वो ऑब्स्टिकल्स थे यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी। ऑब्स्टिकल का मतलब सर दिक्कत आना, बाधाएँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं? सॉरी चैप्टर बोलते हैं मैं, ये ठीक है, ये पढ़ लिया हमने, ये है ना, तो ये बहुत पेज है ना, ठीक है। तो mention the role of Cavour in unification of Italy और give a brief introduction to Cavour, ठीक है। कैवर जो था सर एक महान पॉलिटिशियन था इटली का यूनिफिकेशन करने के लिए, ठीक है, यहाँ बात क्लियर है। उसके बाद सर 1850 में क्या होता है ना, वो एक प्राइम मिनिस्टर बन जाता है। 1850 में वो become a prime minister and he strengthened the Sardinia's position through military and economic reforms, है ना। At the Paris peace conference he raised the question Unification of Italy. After the defeating Austria in 1859, Cavour took control of Lombardy. उसके बाद क्या होता है सर, कैवर जो होता है वो लॉम्बार्डी की तरफ बढ़ता है और लॉम्बार्डी को कंट्रोल करने में मदद करता है। गैरीबल्डी कौन था? देखो ये रोल वाला है ना, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, जितना भी रोल करवा रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको कर लेना। In which country did the Chartist movement take place? Chartist movement जो था सर वो कौन सा कंट्री में हुआ था? तो इंग्लैंड में हुआ था, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है, how did Adrian Andre Renan define nationalism? Andre Renan nationalism कैसे डिफाइन किया गया था? तो वो ने उन्होंने बोला था कि एक कॉम्प्रेहेंसिव है डेफिनेशन ऑफ nationalism जो होता है वो sir nation is a large and comprehensive unity, है ना, वो एक यूनिटी की तरह काम करता है, ठीक है। Which dynasty was reestablish in the France in the Vienna Congress? तो ओल्ड डायनेस्टी को रिस्टोर किया गया था by the Vienna Congress of 1815 में, ठीक है। Describe Kossuth's contribution to the Hungarian nationalism movement. ये देखो ये क्वेश्चन भी नहीं आता, ये बेकार क्वेश्चन है, इसको कभी मत करना, ठीक है। चलो आगे, what did French Revolution do to increase the sense of collective identity? ये महा महा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार, ठीक है, और इसको मैं दस बार पढ़ा चुका हूँ, अब से लेकर इस बैच में दस बार पढ़ा चुका हूँ, एम के बैच में नहीं यार, आम, जो बैच अभी तक आते रही इसमें पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। What are the achievements of Vienna Congress? Vienna Congress का जो अचीवमेंट्स था वो क्या था, है ना। इसका अचीवमेंट्स था कि सर अपना जो ओल्ड डायनेस्टी है उसको ले आई फ्रांस और स्पेन में, उसके बाद जो सर फ्रांस और पावर का जो था उसको कम किया जाए, थर्टी नाइन स्टेप्स जो नेपोलियन में था उसको डिसॉल्व किया जाए और ओल्ड रेजिम को हटाया जाए और लाया जाए नया को, ठीक है, मतलब नया को हटाया जाए और ओल्ड को लाया जाए, ठीक है। What was the role of Austria in the unification of Italy and Germany? देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये लॉन्ग में आता है सर, ठीक है, और लॉन्ग को तो मैं करवाऊंगा नहीं अभी, ठीक है सर, मतलब ये जो है सर लॉन्ग को मैं करवा चुका हूँ दूसरे क्लासेस में, देख लेना आप लोग, ठीक है, आप लोग देख लेना, ठीक है। तो मेरे पास अभी दस मिनट ही टाइम है, तो दस मिनट में थोड़ा सा सर हमको जल्दी करना है, दस मिनट के बाद हमें है ना जाना है दूसरा क्लासेस, ठीक है सर, उसको ले ही लेना है, ठीक है, ऑफलाइन में, ठीक है, इसलिए मैं थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पर तुम्हें दिख रहा होगा फिफ्टीन फिफ्टी है ना, ऐसा दिख रहा है ना यहाँ पर, ये देखो फिफ्टीन फिफ्टी, तो ये मैं सवा तीन पचास में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, दस मिनट के बाद चार बजे से एक दूसरी क्लासेस होती है तो उसको ले लेना है, ठीक है। इसे संडे को मैं चार बजे आप लोग की रखना है ताकि वो सबको जो है संडे को छुट्टी दे देते हैं ना, ठीक है सर, ठीक है, क्लियर बात। हाँ ये भी लॉन्ग क्वेश्चन है, इसको भी देख लेना पक्का, हाँ पक्का सर देख लेंगे, ठीक है। हाँ द यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी जो है इम्पॉसिबल था sir Bismarck without William one. How? William one के बिना बिस्मार्क का जो था जर्मनी का यूनिफिकेशन वो इम्पोर्टेंट नहीं था, क्यों है ना, दिक्कत है यहाँ पर, क्यों सर? तो विलियम जो था सर वो ऑब्जेक्टिव था यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी का और वो अपॉइंट करता है great diplomat Bismarck as his chancellor. Bismarck जो है बिलीव करता है Germany's problem would be solved by policy of blood and sword under the leadership of Prussia. Therefore, if William I had not William I had not made the Bismarck the chancellor, the unification of Germany would have seemed impossible for Bismarck.
देखो यार, आ, ये विलियम है ना वन, तो है ना, आ, विलियम वन जो है हेल्प करता है उसको, बचा बताता है कि क्या क्या करना है, बस बस वही हेल्प करता है, ठीक है। और उसको अपना जो भी लैंग्वेज में लिखना है लिख, बस लिख डालो यार, है ना। ये भी क्वेश्चन हम करवा चुके हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क लगा लो इस question. Why was the meeting of the Frankfurt Parliament called? Meeting of जो है फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट को क्यों कॉल किया गया था? क्यों इसका था सर कि इसका ऑब्जेक्टिव था कि फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट जो है सर एक प्लान बन जाए और क्रिएशन हो जर्मन नेशन का, ठीक है। और इसमें सर किंग को हटाया जाए head of the German nation से और वहां पर जर्मनी को एक बड़ा बड़ा नेशन को बनाया जाए, ठीक है। अच्छा सर, मतलब अब खत्म हो गया ना, अच्छा अच्छा हाँ। और जो जो मैं छोड़ा हूँ ना, जो जो मैं छोड़ा हूँ जिसको कट नहीं किया है ना, आ, जिसको कट नहीं किया हूँ, कट नहीं डाला हूँ, उसमें आप लोग क्या करेंगे, आ, कट नहीं है ना, कट नहीं तो उसको आप लोग लर्न कर लेना, क्योंकि महा महा इंपॉर्टेंट है जो मैं छोड़ दिया हूँ। अब ये कहना कि टाइम मेरे पास कम है, आठ ही मिनट बचे हुए हैं, तो मैं थोड़ा सा रिलैक्स करने की बारी है मेरे पास, इसके बाद क्लास करना है दूसरा, इसके कारण से मतलब क्लास लेना है दूसरा, और इसके कारण से थोड़ा दिक्कत, ठीक है। तो यार चार बजने वाला है तो मैं छोड़ रहा हूँ, ठीक है, इस क्लास को, ठीक है, बाय बाय, ठीक है, सॉरी बाय बाय, ठीक है, नहीं अभी चलो, थैंक you, स्लाइड ला देते हैं आप लोग के लिए, ठीक है। तो मिलेंगे फिर आपको नेक्स्ट क्लास में यार, है ना, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। अच्छा नहीं लग रहा, हट, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे और जल्दी मिलेंगे। देखो यार अल्टरनेट डेज पर हो रही है, थो, थोड़ा सा दिक्कत भी हो रहा होगा आप लोग को, I hope, है ना। अल्टरनेट डे पर क्लासेस हो रही है, अल्टरनेट डे पर हो रही है ना, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। वैसे देखो अल्टरनेट डेज पर इसलिए मैं कर दिया हूँ ताकि आप लोग को दिक्कत भी ना हो, ठीक है। तो एक बार वन शॉट कर लेना, एक बार उसको क्वेश्चन कर लेना, ठीक है। तो thank you for watching this video. अगर आप लोग एंड तक पहुंच चुके हैं, वरना Chapters को बढ़ा बढ़ा के देखें तो बिल्कुल गलत बात है। आप जाके देखिए शुरू, बहुत मजा आएगा, बहुत इंटरेस्टिंग लगा है आप लोग को, है ना। और जो भी बच्चे देख रहे हैं तो एक बार कमेंट कर देना, नीचे में कमेंट कर, कमेंट डाउन दो एंड नोट्स लेना, ऐप को डाउनलोड कर लेना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए ख्याल रखना, पढ़ाई करते रहना, क्योंकि सर काम पढ़ने से चलेगा, सिर्फ मुस्कुराने से नहीं। बाय बाय, टेक केयर, क्योंकि सब माया है।